सब बोलो लड्डू गोपाल की जय। सभी को राधे राधे। और आज है कृष्ण भगवान जी की छठी और मैं शुरुआत कर रही हूँ उन्हें स्नान कराने से। स्नान करा के अभी उनको नए वस्त्र पहना दूँगी और फिर खाना वाना बनाऊँगी पूजा के लिए, जैसे भी पूजा करते हैं। ज़्यादा मुझे नहीं पता है क्योंकि मेरे बच्चों की जब छठी वठी पूजी थी तो इसकी बुआ उन्हें किया था सारा काम, तो मुझे ज़्यादा जानकारी तो है नहीं, लेकिन जितना भी सब करते हैं मतलब देखते हैं तो उतना तो कर ही लेते हैं। तो अभी देखो भगवान तैयार हो गया है, मैं इनको पूरा सजाने में लगी हुई मैं बिल्कुल बहुत सुंदर सा तिलक लगाया है भगवान को। और बस अब अपनी बाकी की पूजा कर लूँगी। और आज फूल माला वाला घर के पास ही आ गया था तो ये भी अच्छा हुआ क्योंकि फूल थे नहीं तो माला भी सुबह सुबह मिल गई है, तो मेरे भगवान को फूल भी समर्पित हो गए हैं। अन्यथा तो मैं सोच रही थी कि
नमस्ते जी सभी को, राधे राधे। कैसे हैं सब? आशा करती हूँ कि सब अच्छे हैं। और आज है कृष्ण जी की छठी, सभी को बहुत बहुत बधाई है छठी की। और कैसे मना रहे हैं? मैं भी बस तैयारी कर रही हूँ। पूजा तो हो गई थी सुबह, अभी तो बारह साढ़े बारह का टाइम हो रहा है जब मैंने ब्लॉग शुरू किया है। बाकी काम तो मेरे सब सुबह हो गए थे। बस अब छठी के लिए बनाना है kadhi chawal, पूड़े, हलवा, पूरी, जो जो भी बनेगा वो सब बना के आपको दिखाऊंगी कि क्या क्या बनाया और कैसे मनाई है छठी। तो बस अभी मैं किचन में ही जा रही हूँ, तैयारी करती हूँ, भोग लगाने के लिए बनाना है। तो चलिए बना लेते हैं पहले।
तो जी ये लुक है प्रभु का आज, देख सकते हैं आप, ये पूरे मंदिर का व्यू है। और अब मैं कर लेती हूँ खाने की तैयारी। खाने में मैंने दही मंगा ली थी दो किलो, तो उसको मैं इसे ना बारीक छन्नी में से छान लेती हूँ, तो वो बारीक बारीक सब निकल जाएंगी, तो गुठलियाँ अलग अलग नहीं दिखेंगी। तो ये सारी दही मैं छन्नी में से छान के तैयार कर लूँगी। और फिर इसमें मतलब जितना उचित होगा डेढ़ किलो के आसपास पानी लग जाएगा इसमें। तो ये मैंने बेसन एक कटोरे में निकाल लिया था सारा, कढ़ी भी इसी से घोल लूँगी और बाकी जो बचेगा उससे बना लूँगी पकौड़ियाँ। और ये दोनों मैंने बड़े भगोने भी निकाल लिया, एक में चावल बनेंगे और एक में कढ़ी बनेगी। और साथ साथ मैं पूड़े भी बना लूँगी, हलवा भी बनाना है मेरे को, फुलके बनाने हैं। तो अब अभी साथ साथ ही सारी तैयारियां कर लूँगी। और कढ़ी में मैंने बेसन डालने के बाद नमक मिर्च डाल, नमक नहीं डाला है, हल्दी और मिर्च डाली है। अब पकौड़ियों में डाली है मिर्च खाली, अभी नमक भी नहीं डाला है, थोड़ी देर बाद डालूँगी नमक। अगर बेसन को थोड़ा ऐसा पहले फुला के रख देते हैं ना, पकौड़ियाँ बड़ी अच्छी बनती हैं सॉफ्ट। नमक थोड़ी देर बाद डालूँगी इसमें। और मैंने कढ़ी में भी नमक अभी नहीं डालना है, छोंकने के बाद नमक डालूँगी इसमें। तो अभी मैं पहले बैटर तैयार करके रख देती हूँ ताकि बेसन अच्छे से सेट हो जाए, क्योंकि ताज़े की बनाते हैं ना थोड़ी कैड़ी हो जाती है पकौड़ी, तो इसलिए पहले ही घोल के रखना ठीक है।
और ये जी कोई भी त्यौहार होता है तो उत्साह कितना होता है ना काम करने का, ये भी बना लो ये भी कर लो। और बस मैं काम निपटा के लगी गई थी सारा। और क्योंकि हमारे यहाँ बाहर कीर्तन भी है तो वो भी मैं उसकी भी कुछ झलकियाँ आपको दिखाऊंगी कीर्तन की भी कि कैसा रहा कीर्तन। तो अभी तो पहले मैं कढ़ी छोंक देती हूँ, ये घुल के तैयार हो गई है। अब छोंकने की तैयारी कर लेते हैं। छोंकने के लिए मैंने ये एक तरफ तो कढ़ाई रख दी है, इसको भी गर्म होने के लिए, इसमें भी ऑयल गर्म होने के लिए रख दूँगी, तब तक गर्म हो जाएगा। और इधर ये भगोने में मैं छोंकने के लिए तेल डाल लेती हूँ। अब प्याज तो डलेगी नहीं, तो इसलिए इसमें मैंने डाला है एक चम्मच तो डालूँगी मैं इसमें मेथी दाना। और ये बड़ी चम्मच थी, मतलब छोटी चम्मच दो होंगी ये। एक चम्मच डाल दिया हींग, और इसमें डाल दूँगी थोड़े से तेज़पत्ते और कुछ खड़े मसाले, लौंग है, काली मिर्च है और बड़ी इलायची और दालचीनी पत्ता। तो ये खड़े मसाले मैंने इसमें डाल के थोड़ा भून लिया इनको। अब थोड़ी सी चार पांच लाल मिर्च तोड़ के डाल दिए मैंने तड़के में, कढ़ी में अच्छी लगती है लाल मिर्च इस तरह। और अब इसमें डाल दूँगी मैं कढ़ी जो मैंने घोल के रखी थी। और इसको अच्छे से जब तक इसमें उबाल नहीं आ जाता तब तक चलाते रहेंगे। और उधर साइड में भी तेल गर्म हो रहा है, उसमें मैं तब तक बना लेती हूँ, बाकी काम भी करने हैं जैसे पूड़े बनाने हैं। अब कढ़ी छुक गई है तो इसमें मैंने डाल दिया नमक, क्योंकि नमक मैंने कढ़ी में नहीं डाला था। और ये चार किलो के आसपास कढ़ी होगी, चार चार साढ़े चार किलो, मैंने पाँच चम्मच नमक डाला है। तेल गर्म हो गया और ये पूड़ों का आटा मैंने घोल लिया है, चीनी के ही बना रही हूँ क्योंकि <laughs> गुड़ इस समय मिला नहीं। तो ये और थोड़े छोटे छोटे ही बना रही हूँ, बहुत ज़्यादा बड़े भी नहीं बना रही मैं पूड़े, और थोड़े ही बनाए हैं, बहुत ज़्यादा बनाए भी नहीं कि भाई बहुत ज़्यादा बनाए हैं। तो देखो चीनी के हैं तो इसलिए कलर इनका थोड़ा ब्राउन, डार्क ब्राउन नहीं हुआ, लाइट सही है, लेकिन पक गए हैं, अच्छे करारे हो रहे हैं। तो ये मैंने निकाल दिए हैं और जो बाकी बचा है उसको भी मैं बना लूँगी, एक बार में और बन जाएंगे, इतने बनाए हैं। ये रखा है और इसे बनाने के बाद फिर मैं बनाऊंगी पकौड़ी। और कढ़ी भी साथ साथ चला रही हूँ इधर। देखो कढ़ी में खदका लग गया था तो इसे मैंने छोटी गैस पे रख दिया है, इधर बड़ी गैस पे अब मैं पकौड़ी तल लेती हूँ। और बेसन इतना फ्लफी सा हो गया था, एकदम पकौड़ी गिरते ही फूल रही थी, बहुत अच्छी सॉफ्ट सॉफ्ट सी बनी थी पकौड़ियाँ। और छोटी छोटी मैं इसलिए बना रही हूँ ताकि ऐसे ही इनको मैं कढ़ी में डाल दूँगी, तोड़नी नहीं पड़ेगी। तो इसलिए मैं बहुत छोटी छोटी सी बना रही हूँ ताकि तोड़नी ना पड़े और खाने में भी आसानी हो।
तो बस सारी पकौड़ियाँ भी तल के तैयार कर लूँगी। देखो इसी साइज़ की बनाई है मैंने सारी पकौड़ियाँ। तो ये लास्ट ही था, सारी बन गई हैं, इन्हें भी मैं निकाल लूँगी। और अब मैंने इस गैस पे रख दिया है चावल बनाने के लिए पानी, पकौड़ी बन गई है और पानी भी मैंने रख रखा है। कढ़ी खदक रही है, कढ़ी में तड़का लगाऊंगी, छोटा फ़ैन रखा है जो उससे। और ये पकौड़ी मैंने सारी पानी में डाल दी हैं। इन्हें पानी में डालने से ये सॉफ्ट हो जाती हैं। और कढ़ी जैसी आपकी, जैसे हम पतली उतारते हैं तो पकौड़ी डालने के बाद टाइट हो जाती है। अगर आप पकौड़ियों को पानी में डाल लेंगे तो कढ़ी ज़्यादा टाइट नहीं होती और पकौड़ी बहुत अच्छी सॉफ्ट हो जाती है। और कढ़ी की ये पहचान होती है कि आप उस पर चारों तरफ जो पपड़ी आती है ना उसको देख लें, जब वो पपड़ी बन जाती है ना अच्छे से तो आपकी कढ़ी तैयार हो जाती है। अब मैं तड़का लगा रही हूँ। तड़के में मैंने एक चम्मच से फिर से मेथी दाना डाला है, एक हींग डाला है और थोड़ी सी डाल दी है कड़ी पत्ता और थोड़ी सी देगी लाल मिर्च, जिससे कढ़ी में अच्छा सा कलर आ जाएगा। इनको अच्छे से भून लेंगे और ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसमें, मुश्किल से कुछ सेकंड। और उबलती हुई कढ़ी में हम इसको डाल देंगे। तड़का मैंने पहले भी लगा लिया था, लेकिन मैंने दोबारा लगा दिया क्योंकि प्याज व्याज नहीं डली है ना, तो थोड़ा अच्छा और कलर आ गया बहुत अच्छा। और अब ये हमारी पकौड़ी भी फूल के तैयार हो गई है। और ये ज़्यादा नहीं, मैंने पाँच मिनट के आसपास ही भिगोई थी। अब इनका थोड़ा सा पानी निचोड़ के इन्हें सारी पकौड़ियों को अब इसमें डाल देंगे कढ़ी में और कढ़ी को चला देंगे। देख रहे हैं आप डलते ही कैसे नीचे जा रही हैं। और अब इसमें मैं डाल देती हूँ थोड़ा सा हरा धनिया, क्योंकि अच्छा लगेगा। कढ़ी का कलर ऐसा है तो उसमें ग्रीन कलर का धनिया अच्छा लगता है और टेस्ट भी अच्छा आता है, ऐसी बात नहीं है। तो थोड़ा सा हरा धनिया डाल दूँगी कट करके, पहले ही धो लिया था मैंने साबुत ही। अब मैं उधर चावल का पानी हो रहा है तो इधर मैं बना लेती हूँ हलवा। देखो हलवा बन गया है और ज़्यादा मैंने बनाया नहीं है, थोड़ा ही बनाया है क्योंकि सब थोड़ा थोड़ा बनाते हैं प्रसाद में फिर बट जाता है। और साथ साथ फुलके भी सेक देती हूँ। मैंने इसकी बुआ से पूछा था तो उन्होंने बताया कि फुलके सिकेंगे तो। और ये चावल भी देखो बन गए हैं। चावल मैंने आधा घंटा पहले भिगो कर रख दिए थे।
देखो जी खाना सारा बना दिया है, ये बन गए हैं देखो चावल, कढ़ी, हलवा, पकौड़ी, ये हैं इसमें पूड़े और ये फुलके भी बना दिए हैं। और मिश्री और मक्खन रखा है, फ्रूट रखे हैं जो तैयारी कर कर रखी है पूजा के लिए, chhathi Pujan के लिए। और रसोई भी देखो साफ कर दी है पूरी, बर्तन वर्तन सब क्लीन कर दिए हैं। बस अब मैं तैयार हो जाऊं, तैयार होकर फिर पूजन करते हैं।
और मैं तैयार होकर आ गई हूँ पूजा करने के लिए। तो मैं भगवान को टिक्का कर देती हूँ और मैंने सारा खाना डाल के यहीं रख लिया प्लेट में भोग लगाने के लिए, जोत भी जला ली है। और भगवान को टिक्का लगाने के बाद अब मैं पहले इनको झूला झुलाऊंगी।
और छठी तक भगवान को दोनों टाइम झूला झुलाते हैं, दिन में भी झुला सकते हैं जैसा आपका मन करे, अब तक झुलाया हो। तो अब मैं भगवान को पहले सबसे पहले फलों का भोग लगा दूंगी, उसके बाद मैं लगाऊंगी जो भी मैंने रोटी, पूड़े, पूरी, चावल, कढ़ी, मिश्री, मक्खन, हलवा बनाया है, सबका भोग लगा देती हूँ। और अब मैं चांदी की चम्मच ली है मैंने एक, उस पर मैं जो दिया जल रहा है उसी से स्याही ले लूँगी। और आज छठी है ना, तो भगवान जी को मैं काजल लगा रही हूँ। काजल लगाने के बाद और इनको टीका भी लगा रही हूँ, कहीं नज़र न लग जाए। और बहुत ही प्यारे लगते हैं प्रभु, पता नहीं कहाँ से इतना रूप आता है, ऐसा लगता है कि मोह ही लेंगे बिल्कुल। और अब मैं इस सबको मिनस दूंगी और ये खाना सारा गाय के जाएगा। और अभी मैं जाऊंगी कीर्तन में, अभी कीर्तन की झलकी अभी आपको दिखाती हूँ।